साधना गोल्ट को अभी सब्सक्राइब करें और हाँ बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि सारी नोटिफिकेशन पहुचे आप तक सबसे पहले कैसे दुनिया में आया जाए यह महाभारत सिखाता है कैसे दुनिया में जिया जाए यह राम चरितमानस सिखाता है और कैसे दुनिया से विदा ली जाए यह भागवत सिखाता है सबकी अपना अपना एक विशेष्टा है कैसे मारनी है वो भी एक कला है तो माभारत से सिखा जाएगा एंट्री कैसे हो अमारी दुनिया में कोई कोई पिक्चर में कोई कोई सीडियल में आप देखते हैं या कभी कभी कोई स्टेज सो होता है तो उसमें जो मैन हीरो होता है उसकी एंट्री बहुत अधुत तरीके से होती है और लोग उसके लिए वेट करते हैं कैसे आएगा वो देखते हैं तो एक व सिर्व कैसे आता है वो भी लोगों को खुश कर जाता है कि बहुत बड़िया एंट्री की थी उसमें मैं कहना चाहता हूं है इस दुनिया में एक ही रोगों की तरह एंट्री आप भी करना सीखो ताकि दुनिया तो खुश हो सो हो, जगत तो खुश हो शो हो, जगदीश भी खुश हो जाए कि कमाल की एंट्री की है समय यह होना चाहिए अभी क्या है एंट्री की डेट का बहुत क्रेज है पहले इतना नहीं था पहले कितना था सरकारी डोक्योमेंट तक सीमित था अभी तो इंस्टाग्राम का एकाउंट बनते ही पहले यह डेट डालते कि एक मर्डर उस दिन हुआ था एना उस दिन दुनिया में प्रविश की है था तो पड़ा वो क्रेज है लिखने का और यह सब जन्म तारीक वगरा सब बताने का तो एंट्री बहुत जबरदस्त होनी चाहिए आया कैसे जाए इस दुनिया में माभारत से सीखना है अभी मन्यू को देखो आप माभारत की कता अभी मन्यू की जो एंट्री हुई वो तो कितनी गजब की हुई उसने अपनी मा के गर्ब में ही बहुत कुछ विद्या सीख ली अप्चू की चत्री का बेटा है उसको लड़ना है माभारत का युद्ध चल रहा है और ऐसे में उसने सब कुछ सीखा कि माभारत के इस युद्ध के अंदर मेरी भूमी का क्या होगी मुझे कैसे व्यू को भेदना है करना ये सारा काम उसकी अंट्री इतनी जबरदस थी कि वो बहुत छोटी उमर में चला गया लेकिन आज भी उसको याद किया जाता है अब दूसरी बात जीया कैसे जाए इस जीने का भी बड़ा मामला है लोगों को जीना का आ रहा है याद रखिए स्वासों को लेने का नाम जिन्दगी नहीं है मात्र स्वास तो सभी लेते कीडी भी स्वास लेवे मकोड़ी स्वास लेवे माचर भी स्वास लेवे स्वास तो जब लेवे जीव जिता भी है, सब श्मास तो ले वे तो पच्छे आप अपाईश बास लेवा वाने जूर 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 आवा और वाने जूर जूर मर जावा तो पच्छे मतलब कही है जिनेरो जीवन तो ऐसा होना चाहिए कि इस दुनिया में आने के बाद आपकी जिन्दगी महज गंदगी बनकर ना रहजाए प्रबू की बंदगी बन जाए ऐसी जिन्दगी हो जाए यह जीवन है आप रामचरितमानस पढ़ोगे न तो आपको समझ में आएगा बिटो केड़ो होनो बाप केड़ो होनो मा केड़ी होनी पत्नी केड़ी होनी बाई केड़ा होना सासू केड़ी होनी बहु केड़ी होनी और सबरो अपनो अपनो एक राल है अपनो जीवन है कि कैसा कैसा जीवन जीया जाए भगवान रामजी ने जीवन जीया है और आज भी ऩो शुमर्त चैटमेंट देना होता है तो लोग कहते हैं राम राज्य लेके आना है वहाँ भी राम जी को याद करते है क्योंकि उनका राज्य ऐसा था उनका जीवन ऐसा था उन्होंने प्रजा का हित किया था उन्होंने सबके हित की बात की थी सबके भले की बात की थी इसलिए हर व्यक्ति उनको अपना आदर्श मानता है मैं निबेदन करना चाहता हूँ सज्जनो कि इस दुनिया में आपका जीवन ऐसा हो जिन्दगी ऐसी हो कि आपकी मृत्यू भी महोत्सव बन जाए इस दुनिया से जब जाओ तब भी उट्सव में जीवन आपका हो कि इस आदमी ने जीवन बहुत बढ़ी आज़ी है कमाल के जीवन, कमाल की जिन्दगी जुलिए देखो दिवाली रो तयार आवे नि तो दिवाली रो तयार मत लक्षमी जीरो पूजन हो गए वो तो हो ही है लेकिन जो बच्चे हैं, जमान हैं उनको सबसे ज्यादा खुशी किसमे होती है पठा के फोड़ने कि दिवाली आईया मैं तो पठा का फोड़ना बस आनंद करो तो बड़ा वो होता है और पठा का फोड़ने उन्हें बड़ो आनंद आगे लेकिन इन पठा का फोड़ने जो सारी प्रक्रिया है इन सारी प्रक्रिया में बहुत लोग इन्वोल होते हैं खुब लोग जुड़ेवे होते हैं गुरूप के साथ में फोड़ते हैं आनंद करते हैं पुरा तो इस पठा के फोड़ने की प्रक्रिया में सबको खुशी होती है वो ठीक है लेकिन मुख्य रूप से तीन जनों को खुशी होती है सबसे जादा तीन जनों किस-किस को नमबर एक देखो विसलिशन हो रहा है पठा के फोड़ने का आप तो इतने सालों से फोड़ते आ गए लेकिन कभी सोचा नहीं अग सोचो तीन जनों पठा के फोड़ने क्या है तीन जनों को खुशी होती है नमबर एक जो पठा के बाजार से खरीद के लाता है उसको नमबर दू जो खुद पठा के छोड़ रहा है उसको जवाग लगाता है उसको और नमबर तीन जो पठाके छूटते हुए देख रहा है उसको तीन लोग मुख्य हो गए उसको हमने वो किया भाग बना दिया लाना जो पैसा खरच करता है ना उसको खुशी होती है क्योंकि पठाका छोड़ा और पठाका कर फूटा है तो वो पैसे जिसने खरच किया वो कहना वाह बढ़िया फटा के लेके आया मैं शांदाब महें थे पैसे तो लगे लेकिन फूटता ही पैसे वसूल होगे शूट गया आवाज बढ़िया होई रोशनी होई अब अच्छा हुआ तो भई अपना तो पैसे वसूल होगे अभी जो छोड रहा है उसको भी गौराव था वो पयावलो के वे तेख मैं लाए ज़ड़ियो तो भोगे मैं छोड़ियो ज़ड़ियो छोड़ने भी तो कलाय है भई तो उसमें भी जिगर चाहिए अच्छा छोड़ने वाले को भी खुशी होते है लेकिन सबसे ज़्यादा आनत चो लेता है वो देखने वाला लेता है ओ अगोबो रहे और देखे और पूरा ध्यान उसी में लगा रहता है वो पठाटी की और नजर रखता है एकदम उसका लगा लक्षा है अरजुन की जैसे दिर्ष्टी होती वैसा है पूरा और पूरा देखता है कैसे छूटा था कैसे फूटा था आवाज कितनी हुई थी उपर कैसे गया था फिर रोशनी कैसे हुई थी छोटने माला है तक अनन ने लेसेगे टे क्योंकि छोटने माला तो अगर पुछती लेन नावेज फूट जैथे लेका अनन तो लेता हो बेसे लेता है ऊवरशना ओ देखनade भै दुट अपने देखो क्या अनन्द यज इच जा लेक 273 सार का सारा खेल किस केुपे पिपेंडे हैं? किस के रिरबरे रुपए्वेरे? वस पता के पे पे फुती पे ठीजिक डियो भूठी हो, वपयाओ कह νेच wow कह 넌 it seems to be the US, जब मामला पता के पे है्गते हैं अगर वह बूठा के पूठे तो हैंग भीडिब इसलिए देशी बासा में एफुस ओगिए भीड़ियोग भाई मिस होगया ना खराब निकला शोर्षाहिए नहीं उत्राइए नहीं नहीं शोर्षाहिए नहीं नहीं रहा है यह मतलब है जिसको नहीं पूटना होता है वो पूरा नटक और करता है जिसको नहीं पूटना होता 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 है यह चूटे नही बाठ नहीं ऴ심ारत, अचितो? बाठ चोले बाठ चूटे बाठ बाठ लगाए फिर ऐसे करता है और पर झाट जिए जर्ग बाठ टूसरी बाठ पर करगिरय यांट बाठ एए उनथे प्याहिए अपाल मैंड कि इंडियन माइंड है अदा इन्वेस्टमेंट करने के बाद में अब नपा होगा या नुकसाँ लेकिन काम तो पूरा खरिड़ा है प्याला घुड़ा यार तो वो अदी पाट भी रहेला तो भी उने ट्राइ करे लाइक और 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 ट्राइ करके पोड़नो तो याप पेकार जावे लेकिन अखर में वो बाट मी जल जाती है सोर होता नहीं यह भी उचाँ अब जाता है और जब नहीं फूरता है तो जो पैसा खरच करके उसको लेके आया उसको बड़ी निराश्चा होती है अब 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 आप उनी में गया वहीं बड़ी नहीं मतलब नहीं बड़ा खराब है जोड़े उनों बड़ उत्सार है लेकिन वहीं कियो यार मतलब नहीं दस मिट खराब किया इस ज़गी एज दूसरा चोड़ती है और जो देख ऑने तो गणिनिराश्य होग उन्हें तो सबसे जादा तकलीब होती है क्योंकि एक तो उसको कुछ करना नहीं होता उसका तो वही है जो है जो है उसका एंटेंटमेंट कौन कर रहा है वहीं पता कर रहा है और वहीं नहीं फूटता है और पंदरा मिन तक वह वेट करता उसमें फूटेगा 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 फ और यह भूटाईनी, तो फे निराशा तो होती है, और जो फटा के फूट गए, वो तो फूट गए, अब ग्या मतलब, तो बड़ी निराशा आत लगती है, पठा का नहीं फूटता है, तो बहुत निराशा होती है, लेकिन वही पठा का फूट जाता है, तो खुशी बीतर सम आती नहीं है आनंद आनंद आजाता है दिपावली मनाने का पुरा मकसद पुरा हो जाता है ठीक वैसे ही याद रखियेगा सज्जनों हम भी इस दुनिया में भगवान के भेजे हुए पठाके हैं अगर निराशा से जिंदगी जी आनंद से जिंदगी नहीं जी पूरा रस नहीं लिया हताश रहे frustration में disappointment हो करके अगर जिंदगी जी ली गैर responsibility वाली अगर जिंदगी जी ली गैर जिम्मेदाराना अगर जीवन जी लिया कुछ किया नहीं बड़ा काम बस खाए पियर चले गए तो फूस माने जाएंगे मिस माने जाएंगे लोग कहेंगे इस पर investment करना ही नहीं था भगवान को बेकार निकला ही है कुछ किया ही नहीं यार इसने तो दर्ती पर भार बन के रहा कोई मतलब नहीं लेकिन याद रखना सज्जनों मैं बात कर रहा था जीने की के जीवन जीना सीखा जाए राम जिर्त मानस से और जीवन बढ़िया जीने का मतलब है कि ऐसे पठा के बन कर ऐसी आवाज करना कि लोग सोए हुए जग जाए तुम भी जगो दुनिया को भी जगरित करके चले जाओ और तो और जगत को तो खुशी हो सो हो तुमारी जिंदगी से ईश्वर भी खुश हो जाए और कह दे कम करके आया क्या विशोट था तेरी जिंदगी का तुने वास्तों में जिम्मेदारी निभाई है ऐसी जिंदगी जियोगे तो आकिकत में दिवाली मन पाएगी जिंदगी के फिर हर दिन दिवाली होगी हर दिन नया उच्छा नया उमंग जीवन ऐसा हो जीवन एड़ो जीव उनको आप कैसा भी देख लो कुछ भी देख लो वो रोती ही ज्रेवे अच्छा कही लोग तो अड़ा भी पे मोनो इमातो कावे बहुत दुखी है माराथ क्या करें अच्छा भी अब क्या करें इसा अधमी आजा तो कुछ निसके लिए को निसके लिए भी परदया पड़ता है भाकी मोनी इताई कि मैं कही कर सका कई जड़ो करम एड़ो भुगनों पड़ी ठीक एशांटों दे सकते भी बड़े बड़े बड़ी बड़े बड़े कुछ तो ज्यान दे वे अरे भई राम जीने 14 साल वन में जानों पड़ियो तो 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 कई चीजे कुछ अम जा ओड़ियो पन बस अरे महाराज बहुत दुखी है क्या दुख्या भई बेटो नहीं है कि कर चाली आगे किने आ तक लिए तंदो नहीं चाल रियो किने कई तक लि दंदा नहीं चल रहा है तो करम महनत करो भई कहीं महनत में कमी रही होगी कहीं कुछ गड़ रही होगी तुम शायद जमाने के साथ चल नहीं पाए होंगे तुम जमाने की बात को समझ नहीं पाए होंगे कैसे करना है कैसे नहीं करना है बहुत लोगों को GST लगने पे तकली क्योंकि कभी दियावा नहीं अब तुक मैं रोहो आकर के महराज के पास मैं बगवान के पास मैं बगवान कंगाल कर दिया बचारा बगवान क्या करेगा बगवान बोलेगा यार एंडरोइट का जमाना है अप्लिकेशन का जमाना है तुम एक software खरितते हो, तुम WhatsApp डाउनलोड करते हो, दो महिने बाद उसका भी अपडेट वर्जन आ जाता है, और अपडेट वर्जन अगर तुम अपडेट ना करो, तो तुमारा वाटसप बंद हो जाता है, अपडेट तो करना पड़ता है, तुम भी अपडेट हो जा, GST भर अपडेट है, एक बात बता हो, जिसको तरना नहीं आता है, वो पानी से बड़ता है, शुरु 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 ने तुसको ऐसा लगता है, जैसे गये, मर गये, दूब जाएंगे, और अकेला पानी में नहीं कुद दो, लेकिन जिने तिरनो आवे पच्छे, वो पानी मोग चीए अनन्द आज़ाता है, एक भम फ्रेश हो जाते है, लटी हो जाते है, लेकिन ये आनन्द का पाता है, टेरना सीखने के बाद आता है, नहीं सीखते थब तक तखलीब है, ये ऐसा ही है, दंदे में भी, अब उनको समझावे कोन लेकिन वो रोते ही रहेंगे, वो रोते ही नहीं है अरे बदलो यार लाइफ स्टाइल बदलो जिंदगी की थोड़ा आनंद लो न उत्सा से लो क्या रोते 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 जन्मले ना इतने दुख्षी बात नहीं है एंट्री अगर थोड़ी गड़बड़ होगे तो चलेगा अभी बाकी की फिल्म पढ़िये उसमें तो अच्छा रोल कर ले कोशिश करनी के एंट्री बढ़िया हो नहीं होई तो कोई नहीं अब उस पर रोना क्या आगे बढ़ो और एक बात बताओ रोते हुए तो सभी जनमते हैं लेकिन एक संत और संसारी के जीवन में फर्क क्या है संत और संसारी के जीवन में इतना ही फर्क है कि संत और संसारी दोनों ही रोते रोते जनमते हैं संसारी रोते रोते जनमता है रोते रोते जीता है रोते रोते ही मर जाता है मगर संत रोते रोते जनमत जरूर है लेकिन वो रोते रोते जीता नहीं वो हसते हसाते हुए जीता है और दुनिया से विदा भी होता है तो खुद हसते हसते विदा होता है पर दुनिया वालों की आखों में आँसों छोड़ जाता है कि आदमी बढ़िया था इसका मतलब संत बनने का मतलब अब यह खाली एक कपड़ पहनने से मतलब नहीं है कपड़े का तो क्या है कपड़े का कोई लफड़ा नहीं है अपने तो पैंट सूट पहनने वाला भी संत हो सकता है अगर वो हंसते हंसाते जिंदगी जीरा है अब ऐसा है डेफिनेशन बदल दी अब कपड़ों से खाली कोई नहीं है कपड़ा पहन लेयार मौमल सही नहीं है तो तो अपने तो गुड होना जीवन का अनंद लेना मस्ती लेने अंस्ते हुए जीवन जिया जाया कई लोगों ने तुमें देख्या बारे तो हसे की कर ओः आ ठीक है सव डुप्लिकेट असी कोई तो हस्तेर कई हसे रूऑ नहीं पेट की कबजी का तो तो बुट सुना है किसी किसी तो हसी पर भी कबजी लगी है कबजी है असी तो हसी दी आरी यह फसी एठी अधीए और खुल के अर्स तो चाहया तो हस्त ही नहीं केई लोगों ने दमे देखिया हूँ रोवेन केई तो महीं मैं दमिडा लेवे अरे मारे यूँ बगवाउन ने इस दुख दियो ना मैं निवेदन करना चाहता हूँ सजनो कि जीना हो तो फिर ऐसा जीना हो अमारे सास्त्रों में लिखा है स्बर्ग है नीचे नर्ग है । पढ़ती पढ़ती आपर स्बर्ग है अब गवो स्बर्ग है तो सग्ये सुना है लिवेशा है थे लिखा तो है ने यजे तो कॉम पड़ नि देखनो जाह मजद देखि लागी और जो अपने गया है बढ़े रहा है फॉर अपने कोई प्वोन भीजू कर ने के बता है है ड़ ग बड़ बड़ सचलता नियो है बेल बड़ बटवा जाती थουν दू बेट बेठ उन भाई तो उपर वाला तो मालूम नहीं है कि नहीं है कि है तो कैसा है बड़ा है छोटा है कितने लोगों की रहने की capacity है क्या है कोई system अपने को मालू में लेकिन मैं एक ही बात कहता हूँ कि हमेशा यही मत रखो कि मरने के बाद स्वर्ग जाएंगे यह तो है ठीक है मरने के बाद जब जाएंगे तब जाएंगे लेकिन हो सकता है स्वर्ग में भीड़ जादा हो हो सकता है कि आपको जगे मिले या न मिले तो कुछ ऐसा किया जाए जिंदगी को ही कुछ ऐसा जिया जाए कि वहां स्वर्ग जाने की जरुत ना पड़े स्वर्ग को ही धर्ती पर लाया जाए स्वर्ग को ही अपने जिन्दगी से धर्ती पे उतार दो न आप ऐसा जीवन जी लो कि लोगों को लगए यार इस आजमी के पास बेठे रहो इसके पास बेठते हैं तो ऐसा लगदा है जिसे स्वर्ग में ही बेठे ऐसा जीवन जीवन खुदाने दी है जिन्दगी, तो जिन्दगी के जीत पर यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग, तो उतारला जमीन पर, उतारला जमीन और अपनों तो स्वर्ग में इच बठा हूँ, और या कुई स्वर्ग कम है गई सवर्ग में और ये कथा सुन रहे हैं सत्संग सुन रहे हैं स्वर्ग में तो बैठे है संत कबीरदाज ने क्या लिखा राम बुलावा भेजिया दिया कबीरा रो जो सुक है सत्संग में सोबय कुन ठर्ण हो संत कबीरदाज जी के वहां भगवान के वहां से कॉल आया कि चलिए आपको सीट मिल गई है संत कबीरदाज जी ने बना कर दिया वहले नहीं वहले क्यों नहीं वह twenty वैकुंट में तो सबाना चाहते है वई नरक में थोड़ी ले जारे हैं आपको नरक में कोई नहीं जाना चाहते हैं और अधा हमने इस्पेशली बुलाया है हम भी चाहते हैं कि आप जैसा महापूर्श महा होगा तो हमारे वेकुंट की भी सोभा बढ़ेगी और आपको हम सारी फसलिटी दे रहे हैं आईए ना कितना अच्छा है वेकुंट सब लोग आना चाहते है संत कभिरदास जी ने कहा वेकुंट में क्या-क्या फसलिटी है जी भगवान बोले हम है लक्षमी जी है और बहुत सुविदाए हैं आपको ना कुछ करना नहीं पड़ेगा नोक और चाकरदास लासी सब सेवा में लगे होंगे सब आपकी सेवा करेंगे आपको कुछ करना ही नहीं पड़ेगा आपके काऊडर पे सारा काम हो जाएगा बहुत आनन्द है बहुत आनन्द है वो तो ठीक है आप भी है वो भी ठीक है पर एक बात बताओ आपकी कथा है की नहीं आपकी सत्संवा पे होती है की नहीं कुछ भजन कथा वगेरा कुछ यसा होता आपके चर्चा होती है बगवान बोले हम होते हैं तो हमारी चर्चा नहीं होती हम होते हैं क्योंकि हमारी चर्चा करने वाला तो दूसरे लोग होते हैं वो लोग करते हैं हमारी ग्यार मौजूदगी में अब हम रहते हैं तो कौन करते हैं हमारी चर्चा हम तो करते हैं हम होते एक्टिविटीज होती रहती है, सब लोग अपना अपना काम करते हैं, बाकि सत्संग अगरा नहीं होती, वहाँ पर फंडाल फंडाल नहीं लगता, कथा बता नहीं होती, कविरदाजी बोले तो फिर रहने दो मेरे तो यही वहकुंट है, आप ना सही आपकी कथा ही वहकुंट है, यहाँ दर्ती पे तुमारी कथा है, सबसंग है, बजन है, मुझे इसी में आनंद है, इसका मतलब यह हुआ कि भगवान की कथा अगर सुनने को मलती है, तो यह किसी स स्वर्ग से कम नहीं है, यह जमीन पर उत्रा हुआ स्वर्ग है, तो कितना आनंद है सज्जन, जिन्दगी तो ऐसी होनी चाहिए, जीवन सीखना है राम चरितमानस से, और मरना सीखना है श्री मद भागवत महापुरान से, आप भागवत मरनों सिखा लेए, मरना है, कही जगे मैं भाथ कहुए होनिए, कि है भागवत मिदों से बागवत मिदोंे खागवत καता मरनों सिखा लेए, इन वास थे हाठ दने क्लास लागेहना लाग हो जाए, यह बोलत सारे लोग होते हैं उत्वं हमारा फ необходимо मत बरना से इस क्लास्म है, कि अभी तो जीना है और तो मरने की बात कर रहे हो अभी तो जीना है लेकिन सज्जनों ये मरना कौन सा मरना ये ऐसे मरना नहीं है कोई सुसाइड थोड़ी कर रहे है आत्मत्या नहीं हो रहे है मरने का मतलब क्या है? मरने का मतलब बहुत प्यारा थे मरो तो ऐसे मरो कि फिर मा के गरग में दुबारा आना ही ना पड़ी पुनरपी जनननम पुनरपी मरननम पुनरपी जननी जठरे शयनम यसंसारे खलदस्तारे क्रपया पाहे भी मुरारे, भजगोविन्दम, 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 भूमूठमते, वापस नहीं आना, परिक्षित जी ने भागवत सुनी थी, मरने से पहले, फिर वो मरे, तो मरे तो ऐसे मरे, कि फिर उनको माँ के गरब में क्रिण बन नहीं कि आजए चुटकारा मुझे भुट राओ और काली जन्म खार ये नहीं एक बढ़ा इक पाद बाद अच्छा बगद बजन अन्दी बाभा कूप सत्संत परवचन कर्था और आपरे बहुत साधना भी कर्ता तो एक समय आयो तो पछए परवचन वगगद आप तयार हैं सब करते हैं तो अच्छा है अब हम तो बस बजे नी करना है जादा भी अमारे सिश्य हैं वो करते हैं तो महराज तो करते नहीं थी काफी साल हो गया एक वार महराज जी थोड़ा बिमार वया बिमार हो तो बलकुल तो ऐसी स्तती आगई अब तो चलाचली का मेला है तो जाने वाले हैं कोई भरोसा नहीं कभी भी टिकेट कर सकता है तो फिर सब उनकी जो फॉलोवर्स थे वो सब एकटे हुए उनकी सिश्य वगरा भी आए खुब भगत थे उनको मानते थे वो सब याए बड़ी भीडवी आश्रम में और सब लोग ने विदन करियो बाबाजी आप तो बोलनों बंद कर दियो प्रवचन देनों बंद कर दियो परंतु हमारी यंतिम इच्छा है कि अब जाते जाते दो शब्द ही सही पर बोल जाओ कुछ तो सुना जाओ हम सुनना चाहते हैं बहुत कहा वहक्षवोत सिर्फ दो शब्दी बोल जाओ बस जीयदा नहीए रही हमारे लिए दो शब्दी बहुत हों कि अरवके अम्रत-वचन कहँ पड़े हैं गणों कयो तो संत एगदम तयार इह कूरे वह बाभर और हमारा आज देतों कोई हर हुए गया पर पर दो शब्द बोलें थे तो दो शब्द बोलें एक शब्द था मर दूसरा सब्द था जाओ मर जाओ साथना गोल्ट को अभी सब्सक्राइब करें और हां बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि सारी नोटिफिकेशन पहुचे आप तक सबसे पहले